आते ही तो गैप अप खुले खुल के टिकेगा क्या? देखिए इस गैप अप के साथ में क्या पॉजिटिव और क्या निगेटिव है उससे आपको आइडिया लग जाएगा।
ओके
पॉजिटिव क्या है? ग्लोबल मार्केट सपोर्ट कर रहे हैं, इस वजह से गैप अप मिल रहा है, हम्म।
ठीक है।
लेकिन उसके साथ साथ अच्छा बढ़ने के बाद डाउ फ्यूचर्स फिर सपोर्ट कर रहे हैं, सवा सौ पॉइंट ऊपर है, तो वो ग्लोबल सपोर्ट है जो गैप अप के बाद थोड़ा ऊपर ले जा सकता है।
ओके
पहली चीज। दूसरी चीज, सीरीज के पहले दिन शुक्रवार को हमारे बाजार हल्के हो गए, डेढ़ सौ पॉइंट हम Nifty पर गिरकर बंद हुए, करेक्ट?
करेक्ट।
सो पोजीशन हल्की है, सो हल्के बाजारों के लिए ऊपर जाना आसान होता है। दूसरी बात। तीसरी चीज, आमतौर पर इस तरह के माहौल में दूसरे फेज के वोटिंग भी थी, राइट?
हाँ।
तो लोग अपनी पोजीशन कम करके जा रहे थे, तो हल्की पोजीशन उस वजह भी से भी थी सीरीज के पहले दिन, और उस हिसाब से भी थोड़ी रिकवरी बन सकती है, क्योंकि कई लोग पहले फेज के वोट, पहले चरण के वोट देखने के बाद कि जहाँ वोटिंग बहुत कम हुई है, तो दूसरे चरण के वोटिंग में नज़र थी कि भाई कितनी होगी कितनी नहीं होगी, उस हिसाब से पोजीशन भी शुक्रवार को कम करके गए थे।
अच्छा। ओके।
शुक्रवार को आपकी पोजीशन कम हुई है, पुट को रेशियो घट कर आया है, तो हल्के बाजार है, वो एक अच्छा संकेत है। चौथा, वीकेंड पे रिजल्ट आया जिसमें कहीं एक्सीडेंट नहीं है।
हाँ।
दिग्गजों में कौन था? आईसीआईसीआई बैंक नंबर ठीक है, एसबीआई लाइफ नंबर ठीक है, मारुति थोड़े कमजोर है, लेकिन ऐसा नहीं कि मतलब पाँच परसेंट घट जाए और इंडेक्स को गिरा दे, वैसा कुछ नहीं है, मुश्किल से एक आध परसेंट घट जाए, दो परसेंट घट जाए तो बहुत हो गया।
मारुति।
सो आई थिंक रिजल्ट्स के लिहाज से कंफर्ट है। तो ये चार पांच कारण है जिसकी वजह से गैप अप ओपनिंग होकर आपको टिकना चाहिए और बढ़ना भी चाहिए थोड़ा।
हम्म। ओके।
लेकिन इसके घटने के पीछे या रुकने के पीछे एकमात्र कारण जो है वो ये कि FIIs की तरफ से सीरीज के पहले दिन कैश मार्केट में बिकवाली का आंकड़ा भी आया है, वो इंपॉर्टेंट है।
वही मैं पूछना चाह रही थी आपसे कि वो क्या चिंता की बात होगी, क्योंकि लगातार पांच दिनों से करेक्शन दिख रहा है और ये जो महीना है वो नेगेटिव में ही खत्म होता हुआ फिलहाल तो दिख रहा है।
जी जी बिल्कुल। तो नेहा जी, इसमें दो चीजें हैं, देखो ध्यान से समझिएगा। पहली चीज तो है कि सिर्फ शुक्रवार के आंकड़े देखिए तो डराने वाले हैं। सीरीज के पहले दिन ऐसी क्या भाई साहब मुसीबत आन पड़ी कि आप चौबीस सौ करोड़ की कैश मार्केट में बिकवाली कर, माफ कीजिएगा चौंतीस सौ करोड़ की कैश में बिकवाली की है, ठीक है, उसके ऊपर छः हज़ार तीन सौ पचहत्तर करोड़ की आपने स्टॉक फ्यूचर्स में, यानी कि करीबन करीबन साढ़े नौ हज़ार करोड़ की बिकवाली stocks में, ठीक है, उन्नीस सौ इकहत्तर करोड़ के इंडेक्स फ्यूचर्स भी ऊपर से बेच डाले।
थर्टी फोर हंड्रेड ज़्यादा ही ट्वेल्व थाउजेंड या
अच्छा, ब्लॉक डील कुछ नहीं थी, खाली एक अठारह सौ चालीस करोड़ की थी, उसको हटा भी दें तो भी इतनी भयंकर बिकवाली, ऐसा मतलब ये तो ग्यारह हजार बारह हजार करोड़ की बिकवाली पहले ही दिन, ये डराने वाली है, ये चिंता की बात है।
ओके।
सो पहली चिंता की बात जो बाजार में ऊपरी स्तरों पर Profit Booking लाएगी और लगातार पांच दिनों से बेच रहे हैं। अब पांच दिनों में आप ये भी कह सकते हैं कि दो दिन आखिर के बुधवार गुरुवार के आप ये मान लें कि एक्सपायरी के एडजस्टमेंट होंगे, चलो मान लिया कर लिया, वो सब छोड़ दो एक बार, लेकिन फिर भी है तो बिकवाली का आंकड़ा। सो आई थिंक सबसे बड़ी दिक्कत इस वक्त बाजार के लिए ऊपर टिकने में पहली है FIIs की बिकवाली, जो आज के लिए भी है और अगले एक दो दिनों के लिए। दूसरी प्रॉब्लम जो है, प्रॉब्लम नहीं है, जो ट्रिगर है जिस पे आपको नजर रखनी है, और वो ट्रिगर सबसे बड़ा ये है कि इलेक्शन के रुझान किस तरह के आते हैं।
तो ना
दो फेज के इलेक्शन हो चुके हैं, दो चरण के, ठीक है। पहले चरण में वोटिंग आपकी सात परसेंट से ज़्यादा कम हुई थी पिछले दो हज़ार उन्नीस के मुकाबले। इस बार थोड़ी सी सिचुएशन बेहतर हुई है, कम तो हुई है लेकिन 4.8 परसेंट ही घटी है, तो थोड़ी सी वोटिंग बेहतर हुई है। है तो दो हज़ार उन्नीस से कंपेयर कंपेयर करेंगे तो कम ही है, लेकिन फिर भी पहले चरण से दूसरे चरण में थोड़ी सी इंप्रूवमेंट है।
हम्म।
ठीक है, अब मार्केट क्या करेगा? मार्केट आने वाले समय में हर चरण के वोटिंग पैटर्न को ध्यान से देखेगा।
ओके।
अब क्या हो रहा है, वोटिंग कम होने का सब अपने अपने हिसाब से अंदाजा लगा रहे हैं, किसको फायदा किसको नुकसान।
हाँ।
मुझे नहीं पता किसको फायदा किसको नुकसान, मेरी समझ भी नहीं है इलेक्शन में कि और आ, इतनी समझ आए कि, कि अच्छा हो क्या रहा है, जहाँ टाइट फाइट है वहाँ पे वोटिंग परसेंटेज ज़्यादा है, या इजी फाइट है वहाँ वोटिंग परसेंटेज कम है।
हाँ।
जनरली सीट्स पे आप देखें अंदर घुसकर, क्योंकि वीकेंड पे टाइम बहुत मिला तो मैंने घुस घुस के देखा है ना, तो पता चला। तो इसलिए एक अंदाज लगाना बड़ा मुश्किल काम है कि एक्चुअल ये जो वोटिंग हो रही इसका रिजल्ट किस तरह से निकल के आएगा, और जो हमें नहीं पता अब उसकी टेंशन क्या ले सकते हैं, टेंशन लेके कोई फायदा, टेंशन नहीं लेंगे, अलर्ट रहेंगे।
ओके। फायदा नहीं है।
तो अगर हर एक फेज के चुनावों के साथ में वोटिंग परसेंटेज बेहतर होता दिखता है तब तो आप थोड़ा निश्चिंत हो सकते हैं, लेकिन वोटिंग परसेंटेज घटता हुआ दिखता है क्योंकि जैसे जैसे चुनाव की अब आगे के चरण आएंगे गर्मी बढ़ेगी, राइट, तो गर्मी के वक्त लोग जनरली वोट कम करना निकला।
हाँ।
ये एक बड़ा लेसन है पहले दो फेज के चुनाव, और मैं सबको अपील भी करता हूँ, आप जिसको पसंद करें जिसको ना पसंद करें, लेकिन जाइए और वोट करिए, अपने दिल में दबा के मत रखिए, उसका कोई फायदा नहीं, आपका ही दिल कमजोर होगा।
करेक्ट।
<laughs> मैं नहीं चाहता आपका दिल और दिमाग कहीं कमजोर हो, तो जो आपके दिल में है और जो आपके दिमाग में, उसको जाके वोटिंग मशीन में डालिए। तो लोगों को वोट करना चाहिए, क्यों हो ये रहा है कि लोग निकल नहीं रहे हैं बाहर।
बिल्कुल।
नो डाउट मैं वीकेंड पर राजस्थान था, बहुत सारी शादियाँ वादियाँ भी होती है, ये सब लोग उसमें भी काफ़ी बिजी होते हैं, ये सारी हाँ थोड़ी देखो काम नहीं करने के पचास बहाने मिल जाएंगे।
वेदर एक बहुत बड़ा कंसर्न होता है। काम करने का एक।
हाँ, पाँच साल में एक दिन गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकते
सही बात है, बिल्कुल।
हैं? और कौन सी गर्मी छोड़ दो ना भाई, एक से तीन बजे मत जाओ, सुबह चले जाओ, शाम चले जाओ।
सुबह सुबह
और आजकल तो बॉस मैं बता रहा हूँ आपको, चुनाव आयोग ने इतनी बड़ी बढ़िया व्यवस्था कर रखी है, कहीं लाइनें लगती नहीं।
करेक्ट।
पहले लाइनें लगती थी तकलीफ थी, अब लोग जाते खुद है ना, टाइम पास करके आते हैं, आसपास मिलेंगे और भाई तूने डाल दिया, <laughs> अच्छा यहाँ सेल्फी ली वहाँ सेल्फी ली, सबको वो, वो टाइम पास चलता है, लाइन नहीं होनी चाहिए, और लाइन है भी नहीं, कुछ जगहों को छोड़ दो बाकी। और ये जो बड़ी बड़ी लाइन दिखती है वो भी विजुअली अच्छी दिखाने के लिए, ओ बहुत लोग आ रहे हैं इसलिए दिखाते हैं, बाकी इफेक्टिवली अगर सौ बूथ है, सौ में से पचानवे बूथ आपको खाली मिलेंगे, दो चार पांच बूथ हो सकता है जहाँ लाइन हो।
करेक्ट।
सो प्लीज जाइए वोट कीजिए। वोट करना आपके लिए जिसको पसंद हो और जिसको जो ना पसंद हो, आपको जिस हिसाब से करना है, कुछ नहीं तो नोटा ही दबा के आ जाओ, जाओ तो सही, नोटा भी अपने आप में एक डिसीजन है, है ना।
हम्म। एक डिसीजन है, करेक्ट, बिल्कुल
तो मेरी ये अपील है, निकलिए बाहर, वोट डालिए, वोट लोकतंत्र के लिए बहुत, ये आपकी जिम्मेदारी है, आपकी जिम्मेदारी है।
बिल्कुल
और, और पाँच साल में एक ही बार देनी होती जिम्मेदारी, हर रोज नहीं आती।
सही बात है, बिल्कुल।
एनीवे, तो मेरे ख्याल से मार्केट के लिए शॉर्ट टर्म में जो चिंता है वो ये है कि FIIs के नंबर्स ठीक होने चाहिए, और थोड़ी मीडियम टर्म में जो चिंता है वो इलेक्शन की घटती हुई वोटिंग को लेकर है। अब उसमें बहुत सारे लोग अपने हिसाब से अंदाज़ा लगा रहे हैं कि रूलिंग पार्टी को फ़ायदा भी है, कुछ लोग ये मानते हैं कि रूलिंग पार्टी को नुकसान भी है। अब क्या सही है क्या गलत है मेरी समझ के बाहर है, लेकिन ये चीज़ ज़रूर है कि देखते हैं कि कम से कम एक चीज़ ज़रूर होगी, जैसे जैसे वोटिंग परसेंटेज बढ़ेगा ना, बाजार की टेंशन थोड़ी कम जरूर हो जाएगी।
हम्म।
ये जरूर है कि लोग जा रहे हैं, वोट डाल रहे हैं, क्योंकि आमतौर पर एक ज़माना होता था कि एंटी इनकम्बेंसी वोट ज़्यादा पड़ते थे।
जी।
आजकल ये हो रहा है कि लोग ये, ये भी मानते हैं कि भाई सब लोग मान के चल रहे हैं कि अब की बार 400 पार जाके वोट करने की ज़रूरत क्या है।
हम्म।
तो दोनों तरीके से हो सकता है, क्या सही है क्या गलत है भगवान जाने, लेकिन वोट डाल दीजिए वो ज़्यादा बढ़िया है। तो ये आपके लिए ये, ये सारी
ये दो चैलेंजेस हैं FIIs और एक इलेक्शन, जिस पर बाजार नजर रखेगा। तो सर फिर आज की स्ट्रैटेजी,
जी।
आज की स्ट्रैटेजी?
आज की स्ट्रेटजी बिल्कुल बहुत बड़ी बड़ा बड़ा तो मैं दे ही चुका हूँ, खाली एक ही चीज़ और जो बची है कि वो एक तो ये कि बड़ा गैप से खुलने पर थोड़ा और ऊपर आता है तो आपको थोड़ी Profit Booking करनी चाहिए। Mid cap small cap share action में रहेंगे, तेजी में रहेंगे, वहाँ पर है ये। बाकी मैं बता चुका हूँ चुनाव की कम वोटिंग पर बाजार को नहीं आईसीआईसीआई बैंक और आरबीआई नंबर्स ठीक है, ये थोड़ा सा सपोर्ट देंगे बैंक निफ्टी को सपोर्ट देने का।